हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल गुप्ता स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग 2.2 एक्सरसाइज का एक खास एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर 5 डिस्कस करने वाले हैं। उस एग्जाम्पल में ये खास बात है कि उसमें relationship between zeros and coefficient of cubic polynomial use आएगा। अभी तक 2.2 एक्सरसाइज में हमने क्वाड्रेटिक polynomial में ये चीज सीखी थी, बस एक इकलौता एग्जाम्पल वहां पर दे रखा है, एग्जाम्पल नंबर 5, जिसमें Cubic Polynomial के लिए ये रिलेशनशिप की बात करी है और किसी में नहीं दे रखा। उसके अलावा जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं उनमें जरूर इस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो है बहुत इंपॉर्टेंट और काफी अच्छा टॉपिक है अपने आप में, इसलिए अलग से इसको लिया है। ध्यान से देखेंगे कैसे करना है। अपन ने देखो क्वाड्रेटिक में क्या सीखा था, उसी से मैं रिलेट करते हुए, लिंक करते हुए क्यूबिक में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो एक तो है अपना क्वाड्रेटिक polynomial, ठीक है, और उस तरफ अपन कर लेते हैं Cubic Polynomial के बारे में बात। Cubic Polynomial बहुत सिंपल से ही केस है, रिलेट करते हुए पढ़ेंगे तो थोड़ा सा इजी लगेगा अपने को, इसलिए दोनों को एक साथ ही अपन एक पेज पे देखते हैं। क्वाड्रेटिक polynomial होता कैसा है, दिखने में क्या होता है? वो होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स और प्लस में सी। मैं पहले इसी को कंप्लीट कर लेता हूं। ये पोर्शन अपन ने सीखा हुआ है, 2.2 एक्सरसाइज पूरी अपन ने कर ली है, हालांकि अपन ने पूरी 2.3 भी कर ली है। लास्ट में ये एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं क्योंकि एकदम अलग ही कंसेप्ट था तो इसको लास्ट में लिया है। अब इसमें हमने क्या-क्या सीखा है, इसमें हमने सीखा था कि इसके दो रूट्स होते हैं, तो हमने ये सीखा था कि इसके टू रूट्स हैं, उन रूट्स को कुछ नाम नहीं दिया था अभी तक। और हमने ये सीखा था सिर्फ कि जो भी दो रूट्स हैं उनका addition, sum of roots, sum of roots हमने सीखा था कि वो होता है माइनस बी अपॉन ए। और दूसरी चीज सीखी थी अपन ने product of roots, product of roots वो होता है सी अपॉन ए। ये दूसरी चीज सीखी थी अपन ने। ये एक फॉर्मेट है, ये एक पैटर्न है, मतलब क्वाड्रेटिक हो, क्यूबिक हो, 4 पावर, 5 पावर, 6 पावर, 7 पावर, मतलब 100 पावर वाला भी polynomial आएगा ना, तो ये एक फॉर्मेट है रूट्स से रिलेटेड। ये क्या फॉर्मेट है, कैसे ये होता है, वो अपन अभी डिस्कस करते हैं। तो एक चीज और यहां पर मैं बताना चाहता हूं आपको कि दो रूट्स के बारे में बात चली थी, सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ये होता है, ये अपन ने सीख लिया था। दो रूट्स को अपन ने कुछ नाम नहीं दिया था, मैं एक बार इनको नाम दे रहा हूं। मान लो कि वो दो रूट्स हैं अल्फा और बीटा, उनका नाम दे रहे हैं अल्फा और बीटा। अल्फा और बीटा स्टैंडर्ड नाम है, रूट्स के लिए यूज लेते हैं जनरली। और तीन रूट्स होते हैं तो अल्फा बीटा और गामा यूज लेते हैं। क्यूबिक में तीन रूट्स आएंगे तो उस केस में अल्फा बीटा गामा यूज लेंगे अपन, है ना। तो क्वाड्रेटिक में अल्फा और बीटा यूज लेते हैं, यूज लेने की जरूरत नहीं पड़ी थी इसलिए यूज नहीं लिया था। अभी मैं समझाने के लिए यूज ले रहा हूं ताकि उधर से रिलेट कर सकूं आपको, ठीक है। तो अल्फा और बीटा है, तो अब यहां से थोड़ा देखो ध्यान से, अब यहां से देखो, थोड़ा सा ध्यान से देखें, मैं इसको थोड़ा लेफ्ट खिसका रहा हूं क्योंकि इसकी जगह मैं वैल्यू रखूंगा। इसको थोड़ा सा मैं लेफ्ट खिसका देता हूं। अब मैं इसकी जगह क्या रख रहा हूं, ध्यान से देखें, सम ऑफ रूट्स बोला है, इसका मतलब ये अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है, ये वैल्यू। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स बोला है, इसका मतलब ये अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू है। क्लियर है यहां तक? तो तो ये दो फॉर्मुलेज अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये ऑलरेडी अपने को क्लियर है क्या होता है। अब इससे लिंक करते हुए Cubic Polynomial में अपन बात करेंगे। तो Cubic Polynomial दिखने में कैसा होता है, सबसे पहले तो ये बात करनी है। Cubic Polynomial दिखने में इस तरह का होता है। देखो यहां स्क्वायर है, Cubic Polynomial का मतलब मैक्सिमम जो पावर होगी वेरिएबल की वो थ्री होगी, मतलब polynomial की डिग्री थ्री होगी। इसका मतलब एक्स क्यूब वाला टर्म आएगा, एक्स स्क्वायर भी आएगा, एक्स भी आएगा और कांस्टेंट टर्म भी होगा। तो इसके साथ ए लगा दो, इसके साथ बी लगा दो, इसके साथ सी लगा दो और लास्ट में डी लगा दो। A x cube plus b x square plus c x plus d, ये Cubic Polynomial हो जाएगा। और इस Cubic Polynomial के अब ऑब्वियसली तीन रूट्स होंगे, अगर इधर दो रूट्स थे तो इधर थ्री रूट्स होंगे। और वो थ्री रूट्स किस तरह के होंगे, वो थ्री रूट्स कौन कौन से होंगे? अगर ये अल्फा और बीटा थे तो यहां पर हो जाएंगे alpha comma beta comma gamma, ये तीन रूट्स होंगे। इसको पढ़ते हैं अल्फा, इसको पढ़ते हैं बीटा, बी पे छोटा सा नीचे और आ जाता है, इसको पढ़ते हैं गामा। जैसे आर नहीं बनाते हैं अंग्रेजी में, इंग्लिश में आर बनाते हैं अपन, लेकिन आर में थोड़ा सा खोल करके लिखते हैं, गामा में थोड़ा पास से ज्यादा जाता है वो एक्चुअल में। बाकी ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे बनाते होंगे तो कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता उससे, ठीक है। तो ये अल्फा बीटा गामा हो गए। अब यहां पर सेम पैटर्न चलता है। सेम पैटर्न मतलब देखो यहां क्या पैटर्न था, यहां था सिंगल सिंगल, फिर डबल डबल, अगर तीन रूट्स होते तो फिर ट्रिपल ट्रिपल चलता। यहां पर तीन रूट्स हैं तो सिंगल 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 मतलब सम ऑफ रूट्स में सिंगल सिंगल, ये सिंगल सिंगल आ गया। डबल डबल मतलब अल्फा और बीटा का कॉम्बिनेशन, बीटा और गामा का कॉम्बिनेशन, गामा और अल्फा का कॉम्बिनेशन, तीनों का कॉम्बिनेशन लेकर के सम कर दिया। और ट्रिपल ट्रिपल मतलब alpha into beta into gamma. ये फॉर्मेट है, ये एक फॉर्मेट है क्या कि सिंगल सिंगल लिया जाता है, डबल डबल लिया जाता है, ट्रिपल ट्रिपल लिया जाता है। अगर चार वाला polynomial होता, फोर डिग्री का polynomial होता, तो सिंगल डबल ट्रिपल और चार का कॉम्बिनेशन भी लिया जाता उस केस में। तो वहां चार इक्वेशंस बनती इस तरह के चार फॉर्मुलेज बनते। यहां दो फॉर्मुलेज बने थे क्योंकि दो ही कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, या तो सिंगल या डबल, तो दो फॉर्मुलेज हैं। यहां तीन फॉर्मुलेज बनेंगे, ये इस रिलेशनशिप से रिलेटेड कौन से तीन फॉर्मुलेज, सिंगल डबल और ट्रिपल वाले। अगर आपको पुराना याद है, थोड़ा बहुत ध्यान है ये अपन ने क्या सीखा था, तो उससे लिंक आप कर पाओगे, इजीली कर पाओगे, है ना। अब ये फॉर्मुलेज होते क्या हैं, यहाँ पर वैल्यूज क्या आती हैं, ये भी फॉर्मेट है। ये आप इलेवेंथ या उससे आगे जैसे कॉलेज वगैरह में पढ़ोगे तो आप हायर डिग्री के polynomials पढ़ोगे, उन हायर डिग्री के polynomials में ये एक फॉर्मेट पढ़ोगे आप कि फोर डिग्री का polynomial है तो क्या आता है, फिर फाइव डिग्री का polynomial है तो उसमें क्या आंसर बनेगा। तो इस तरह की चीजें उसमें आती हैं, उसमें बताई जाती हैं आपको, ठीक है।
तो यहां पर फॉर्मेट फिक्स है, यहां से शुरू होता है हमेशा सेकंड नंबर वाले से, ये और फर्स्ट वाला डिवाइड में b upon a c upon a, ऐसे यहां भी आएगा b upon a then c upon a then d upon a. तो मैं लिख देता हूं b upon a c upon a और d अपॉन ए। अब प्लस माइनस साइन का क्या रोल है, प्लस माइनस साइन फिक्स्ड है, minus plus minus plus minus plus, ये सीक्वेंस चलता है, शुरू माइनस से होता है, ये बात ध्यान रखना है। तो शुरू आप माइनस करोगे, स्टार्ट हो गया माइनस से, देन हो गया प्लस, देन माइनस, ये फॉर्मेट है। ये तीन फॉर्मुलेज अपने को बहुत अच्छे से याद कर लेने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज हैं, तीनों के तीनों ही अपने बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, तीनों के तीनों बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। तो ये क्या किया अपन ने, ये अपन ने किया relationship between zeros and coefficient of cubic polynomial के फॉर्मुलेज कैसे आ रहे हैं, ये मतलब सीखा है अपन ने। ये चीज क्या है, ये zeros हैं। ये चीज क्या है, polynomial के कोफिशिएंट्स हैं। ये कोफिशिएंट है ना एक्स क्यूब का, ये कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर का, ये कोफिशिएंट है एक्स का, ये कांस्टेंट टर्म है। तो ये सब कोफिशिएंट्स हैं एबीसीडी, और ये रूट्स हैं। तो रूट्स और कोफिशिएंट्स में आपस में कनेक्शन है, रिलेशनशिप है रूट्स में और उसके कोफिशिएंट्स में। तो यही चीज बोली थी, रिलेशनशिप बिटवीन zeros, zeros बोल दो या रूट्स बोल दो, मैंने गलती से रूट्स लिख दिया, रूट्स नहीं लिखना चाहिए यहां पर, एक्चुअली रूट्स होता है इक्वेशन के, अगर polynomial चल रहा है तो उसके zeros पढ़े जाते हैं, तो टू zeros आप बोलोगे, रूट्स मैंने गलत लिख दिया, आप zeros लिख दो यहां पर, ठीक है, zeros लिख दो। तो दो zeros हैं, तीन zeros हैं, तो इस तरफ zeros हैं, इस तरफ polynomial के कोफिशिएंट्स हैं, उनमें ये रिलेशनशिप है। अब इस पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं अपने, इन तीन फॉर्मुलेज पर बेस्ड, ये तीन अपने को ध्यान रखना है। तो क्वेश्चंस कैसे आएंगे वो अपन डिस्कस करेंगे। अभी तक जो पढ़ा उसका कंक्लूजन बस यही है कि alpha plus beta plus gamma minus b upon a, याद कर लो एकदम। Alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, c upon a याद कर लो, दो दो का कॉम्बिनेशन। और ट्रिपल अल्फा बीटा गामा वो होता है डी अपॉन ए माइनस का। तो ये अपन ने अभी तक का कंक्लूजन यहां पर दिखाया। अब आगे बढ़ते हैं, अपना जो एग्जाम्पल है उस पर आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, थोड़ा बड़ा है लेकिन हो जाएगा, आराम से हो जाएगा, ध्यान से देखेंगे। इसने बोला है कि verify that three minus one minus one by three are the zeros of the cubic polynomial this. ये एक Cubic Polynomial है और उसके ये तीनों zeros हैं, ये अपने को वेरीफाई करना है। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, ये बड़ा क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन एग्जाम में केवल इतना ही आ जाता है कभी-कभी कि verify that these three are the zeros of this cubic polynomial, केवल इतना क्वेश्चन भी आ जाता है एग्जाम में। तो ये मतलब क्वेश्चन जो अपन कर रहे हैं ये दो तरह के क्वेश्चन है एक्चुअल में, अलग-अलग तरह से भी पूछे जा सकते हैं, एक साथ भी पूछा जा सकता है, किसी भी तरह से एग्जाम में आ सकता है। तो आपको दोनों तरह से ध्यान रखना है। अब कैसे करेंगे, पहले मैं इस वाले को कर देता हूं, मैं आगे बाद में पढ़ूंगा, अभी मैं पढ़ ही नहीं रहा हूं आगे। बस केवल क्या वेरीफाई करना है अपने को कि ये जो तीन चीजें यहां लिखी हुई हैं, ये जो तीन नंबर्स यहां लिखे हुए हैं, ये तीन नंबर्स इसके zeros हैं, अपने को बस ये वेरीफाई करना है इसमें।
तो zeros होने के लिए क्या काबिलियत होनी चाहिए, क्या खास बात होनी चाहिए? Zeros होने के लिए क्या खास बात होती है? Zeros होने के लिए अगर मान लो ये थ्री जीरो है इसका, तो थ्री को यहां पर x की जगह रखने पर, हर जगह इस polynomial में थ्री को x की जगह रखने पर polynomial का जो रिजल्ट आएगा, जो आंसर आएगा, वो जीरो बन जाएगा। अगर polynomial का आंसर किसी पर्टिकुलर x की वैल्यू पर जीरो हो रहा है तो वो पर्टिकुलर x की वैल्यू फिर उसके लिए जीरो मानी जाती है, मतलब उसका नाम हो जाता है zero, zero of that particular polynomial. तो यहां पर तीन अपने को नंबर्स दिख रहे हैं जिनको अपने को चेक करना है, तो मैं सॉल्यूशन लिखता हूं यहां पर। पहले तो आप polynomial लिख लो। Polynomial हमारे पास है three x cube minus five x square minus eleven x और माइनस थ्री, ये polynomial है। अपने को एक बार x is equal to three check करना है, एक बार x is equal to minus one रख के चेक करना है, एक बार x is equal to minus one by three रख करके चेक करना है, क्या इन तीनों से इस polynomial का रिजल्ट जीरो बन रहा है क्या? अगर इन तीनों को रखने पर, मतलब हर बार ही polynomial का रिजल्ट जीरो बन रहा है, तो इसका मतलब ये तीनों ही इस पर्टिकुलर polynomial के zeros हैं। अगर किसी पर्टिकुलर नंबर को रखने पर ये जीरो नहीं बन रहा तो वो पर्टिकुलर नंबर फिर जीरो नहीं माना जाएगा इसका। मतलब रिजल्ट जीरो आना चाहिए। जीरो होने के लिए ये काबिलियत चाहिए बस, और कुछ नहीं है। ये खास बात होनी चाहिए, ये कंडीशन होनी चाहिए। मैं शुरू करता हूं। सबसे पहले x is equal to three रख रहा हूं मैं, put x is equal to three, तो यहां बन जाएगा p3 is equal to, भाई जहां जहां x दिखेगा वहां वहां रख देंगे, हर जगह रख देंगे, मतलब हर जगह मतलब यहां भी रखोगे, यहां भी रखोगे, यहां भी रखोगे, यहां भी रखोगे, चार जगह x दिख रहा है तो चार जगह x की जगह थ्री रख दो आप तो। तो यहां बन जाएगा थ्री इंटू थ्री का क्यूब माइनस में फाइव इंटू थ्री का स्क्वायर माइनस में इलेवन इंटू थ्री और माइनस में थ्री, हर जगह x की जगह थ्री रख दिया। अब देखते हैं क्या रिजल्ट बनता है इससे। थ्री क्यूब मतलब ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, माइनस में फाइव इंटू नाइन हो जाएगा, माइनस में थर्टी थ्री है ये और ये थ्री हो रहा है। Twenty seven into three eighty one, तो ये हो गया eighty one minus five into nine forty five, तो ये फोर्टी फाइव हो गया और माइनस में थर्टी थ्री और माइनस में थ्री, ठीक है, ये एटी वन है और नेगेटिव वैल्यूज को सारी एक साथ इकट्ठी कर लो। फोर्टी फाइव और थ्री हो जाएगा फोर्टी एट, फोर्टी एट और थर्टी थ्री मिलकर के बनता है एटी वन, तो ये एटी वन ही आ रहा है। इसका मतलब ये रिजल्ट कितना बन रहा है, जीरो। तो आप लिखोगे कि since px is equal to zero at x is equal to three, therefore x is equal to three is a zero of px।
zero of P x. ये एक रिजल्ट आया अपने पास एक वैल्यू का, बाकी का आगे करेंगे। हर एक के लिए ऐसा काम करना है, इसलिए थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, इसलिए मैंने अलग से लिया है, इसको शांति से करेंगे। तो क्या किया है हमने, वैल्यू रखी, देखा जीरो आ रहा है क्या, आ रहा है, तो इसका मतलब हाँ ठीक है, वेरीफाई हो गया, ये जीरो है। आगे बढ़ते हैं, माइनस वन रख के देखते हैं आपके पास पी एक्स क्या है, फिर से लिखेंगे इसको। पी एक्स हमारे पास सेम यही three x cube minus five x square minus eleven x और माइनस में थ्री। अब आप यहां पर x की वैल्यू माइनस वन रख के देखो, x की वैल्यू अगर माइनस वन रख देंगे तो p minus one कितना आ जाएगा, three into minus one cube, ठीक है, three into minus one cube minus में five into minus one square minus में इलेवन इंटू माइनस वन और माइनस में थ्री, तो ये बन जाएगा थ्री इंटू, देखो माइनस वन का क्यूब, नेगेटिव नंबर का ऑड पावर है ये, ऑड पावर होती है तो माइनस में ही आएगा, और one into one into one तो वन ही होता है, तो अल्टीमेटली ये क्या बनने वाला है, माइनस वन। माइनस वन की पावर टू है, इवन पावर आ गई नेगेटिव नंबर की, इवन पावर अगर नेगेटिव नंबर की आएगी तो पॉजिटिव बन जाएगा वो, ये तो रूल है, टू फोर सिक्स पावर आएंगी तो सब पॉजिटिव बन जाएंगी, तो ये हो जाएगा प्लस का वन, और माइनस माइनस होता है प्लस, तो प्लस का इलेवन और माइनस का थ्री बन रहा है। ये थोड़ी सी कैलकुलेशन आप थोड़ा ध्यान रखें, कैलकुलेशन में गड़बड़ नहीं करनी है अपने को। और ये अपना माइनस थ्री बन जाएगा, ये अपना माइनस फाइव बन जाएगा, प्लस का इलेवन है और माइनस का ही थ्री है। अच्छा माइनस वाले कितने लोग हैं, minus three, minus five, minus three, तो माइनस एट और माइनस थ्री मिलकर के माइनस इलेवन हो गया, और प्लस का इलेवन चल रहा है, इक्वल में जीरो आ रहा है। अब वही सेम लाइन लिखोगे आप, since p x is equal to zero at x is equal to minus one, therefore x is equal to minus one is a zero of p x, same language. तो मैं एक काम करता हूं, यहाँ थोड़ी सी जगह बना करके यहीं लिख देता हूं ताकि दिक्कत नहीं हो। ये इक्वल में जीरो आ रहा है और यही अपने को चाहिए था, तो आप लिख देना कि since px is equal to zero at x is equal to minus one, therefore x is equal to minus one is a zero of px। ये सिस्टमेटिकली लिखने का तरीका है एग्जाम में, एकदम प्रॉपर एग्जाम में जैसे लिखना है वैसे लिखा है मैंने, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड, थर्ड अपना ये है, x की वैल्यू माइनस वन बाई थ्री लेनी है इसी polynomial में, तो शुरू करते हैं। polynomial लिख लो, यही था polynomial, एक बार चेक कर लो, three x cube, five x square, eleven x और थ्री। हाँ माइनस प्लस का भी हिसाब ठीक है। x की वैल्यू माइनस वन बाई थ्री एक बार रख के देखते हैं। आप लिखोगे put x is equal to minus one by three, ठीक है। तो p माइनस का वन बाई थ्री इक्वल आ जाएगा three into minus one by three cube और five into minus one by three square, eleven into minus one by three और माइनस थ्री, ये बन जाएगा three into minus one by twenty seven, three का क्यूब ट्वेंटी सेवन और थ्री का स्क्वायर नाइन, तो माइनस फाइव और वन बाई नाइन, ठीक है, वन बाई नाइन, क्लियर है यहां तक। माइनस माइनस प्लस होकर के इलेवन बाई थ्री कर लो और माइनस में ये थ्री कर लो, ठीक है। अब ये तो कट रहा है नाइन, ठीक है। अब ये क्या हो गया, minus one by nine minus five by nine और इलेवन बाई थ्री और माइनस थ्री। एलसीएम ले लो, और तो क्या कर सकते हैं इसमें, एलसीएम ले लो। एलसीएम लोगे तो एलसीएम में नाइन आ जाएगा यहाँ पर, ये होगा माइनस वन, ये माइनस फाइव और प्लस में, अ, थ्री टाइम्स ये डिवाइड जा रहा है और eleven into three thirty three हो जाएगा और minus three into nine twenty seven, ठीक है। देखें जरा कितना बन रहा है ये, ये बन रहा है अपना, अ, माइनस सिक्स और माइनस का ट्वेंटी सेवन, माइनस सिक्स और माइनस ट्वेंटी सेवन मिलकर के होता है माइनस थर्टी थ्री, तो माइनस थर्टी थ्री प्लस में थर्टी थ्री और डिवाइडेड बाई नाइन, तो जीरो बाई नाइन हो गया। जीरो बाई नाइन मतलब जीरो ही आ रहा है, ये भी रिजल्ट जीरो ही बन गया। इसका मतलब क्या लिखोगे आप, लिखोगे कि since again p x is equal to zero at x is equal to minus one by three, therefore, therefore x is equal to minus one by three is a zero of p x. ये अपना एक क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, एक सेक्शन कंप्लीट हुआ, ए पार्ट बोल देता हूं मैं इसको, ये अपन ने एक काम किया, ठीक है, ए पार्ट किया है अपन ने। बी पार्ट क्या है इसका, ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया फर्स्ट वाला। बी पार्ट इसने बोला है कि and then verify the relationship between zeros and the coefficient. Relationship between zeros और कोफिशिएंट क्या था, ये था। इसको वेरीफाई करना है, वेरीफाई करना है मतलब आपके पास, अ, जीरोस आ गए हैं, आपको कंफर्म हो गया कि ये तीन लोग जीरोस हैं। कौन तीन लोग, थ्री माइनस वन और माइनस वन बाई थ्री। तो एक को अल्फा नाम दे देंगे, एक को बीटा नाम दे देंगे, एक को गामा नाम दे देंगे। तीन हमारे पास जीरोस हैं और इन तीनों जीरोस के लिए हम लोग ये लेफ्ट हैंड साइड निकालेंगे कितनी आ रही है, नॉर्मल तरीके से जीरोस की हेल्प लेकर के इनकी वैल्यूज निकाल लेंगे, alpha plus beta plus gamma की, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha की और alpha into beta into gamma की, वो निकाल लेंगे। उसके बाद, अ, वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई कैसे करेंगे, वेरीफाई करेंगे कोफिशिएंट से भी निकाल करके। कोफिशिएंट है अपने पास ए बी सी डी, चारों की वैल्यूज हैं और कोफिशिएंट की हेल्प से ये फॉर्मूला लगा करके यही तीनों चीजें वापस निकाल लेंगे और चेक करेंगे पहले जो निकाली थी और अब जो निकाली है वो सेम आ रही है कि नहीं आ रही है। ये काम हमने किया था क्वाड्रेटिक polynomial के केस में। बहुत सारे क्वेश्चंस किए हैं इस तरह के, एग्जाम्पल भी थे 2.2 में, और 2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड था, जो वेरिफिकेशन से रिलेटेड था। तो सेम टू सेम काम है, कुछ डिफरेंस नहीं है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। बस क्यूबिक के लिए हो गया तो ऑब्वियसली ज्यादा चीजें आ गई, एक इक्वेशन ज्यादा आ गई तो थोड़ा सा लंबा चल जाएगा, हल्का फुल्का, बाकी कोई फर्क नहीं है। तो देखो क्या लिखेंगे अपन, मैं यहां लिख देता हूं कि आप लिखोगे कि लेट, मैं बी पार्ट कर देता हूं इसका, let alpha is equal to 3, beta is equal to minus one, minus one and gamma is equal to minus one by three. ये तीन ही लोग थे, 3 था, माइनस वन था और माइनस वन बाई थ्री था, और तो कोई है नहीं। अब यहां से आप लिखोगे कि alpha plus beta plus gamma कितना आ रहा है, 3 minus one minus one by three. Normal calculation, कोई ज्यादा विशेष काम नहीं करना, नॉर्मल कैलकुलेशन। 3 माइनस वन हो गया 2, 2 माइनस वन बाई थ्री, एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे six minus one upon three, मतलब ये आ रहा है फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। तो एक तो ये अपन ध्यान रखेंगे कि चलो ये फाइव अपॉन थ्री आ गया। नेक्स्ट चीज क्या निकालनी होती है, जो यहां पर लिखी हुई है वही alpha beta, beta gamma, gamma alpha, इनका टोटल, तो ये निकाल देते हैं। देखो जरा, आ, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, इसकी वैल्यू निकालें कितनी आएगी। अल्फा बीटा मतलब ये अल्फा बीटा गामा की वैल्यूज है, three into minus one, three into minus one, और बीटा की वैल्यू माइनस वन, गामा की है minus one by three, same gamma की माइनस वन बाई थ्री है और अल्फा की वैल्यू है प्लस का थ्री, ठीक है। ये सारी वैल्यूज हैं। तो अब इसके अकॉर्डिंग क्या बन रहा है, ये तो बन रहा है माइनस थ्री, ये है माइनस माइनस प्लस होकर के वन बाई थ्री, और ये माइनस का थ्री से थ्री कैंसिल होकर के वन बन रहा है। तो अल्टीमेटली कितना आया, माइनस थ्री माइनस वन मिलकर के माइनस फोर हो गया, प्लस वन बाई थ्री हो गया। एलसीएम अगर आप लेते हो तो ये थ्री आ जाएगा, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, मतलब माइनस इलेवन अपॉन थ्री आएगा। बेसिक कैलकुलेशन, कोई बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं किया, बेसिक कैलकुलेशन, ठीक है। सेकंड चीज ये निकाल ली अपन ने। थर्ड चीज क्या निकालने की है, थर्ड चीज निकालने की है alpha into beta into gamma की वैल्यू। तो वो कैसे निकलेगी, अल्फा है थ्री, बीटा है माइनस वन, गामा है माइनस का वन अपॉन थ्री, और ये थ्री से थ्री कट जाएगा और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा वन, ठीक है। तो तीन चीजें हमने निकाली नॉर्मल तरीके से, मतलब जो हमारे पास अल्फा बीटा गामा हमने लिए थे, हमारे पास आए थे, उनकी हेल्प लेकर के हमने alpha plus beta plus gamma निकाल लिया, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha निकाल लिया, और alpha into beta into gamma निकाल लिया। अब इन तीनों चीजों को फॉर्मूले से निकालेंगे, जो हमने रिलेशनशिप पढ़ी है उस फॉर्मूले से निकालेंगे। तो इसने क्या बोला है, इसने वेरीफाई करने को बोला है कि वो रिलेशनशिप से आंसर सेम आना चाहिए। तो हम लिख देते हैं वेरिफिकेशन, यहाँ हेडिंग डाल के लिखते हैं एकदम सिस्टमेटिकली, वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन में आप सबसे पहले polynomial लिखो। polynomial क्या है आपका? polynomial है आपका p x is equal to, मैं भूल गया polynomial, एक बार देख लेते हैं, three x cube minus five x square minus eleven x minus three. तो three x cube minus five x square minus eleven x और माइनस में थ्री, ये अपना polynomial था, ठीक है। अब यहां से आप देखो एक्स क्यूब का जो कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट्स लिख देता हूं मैं यहां पर, कोफिशिएंट्स यहां से मिल जाएंगे, क्या मिलेंगे, ए की वैल्यू तो मिल रही है आपको प्लस का थ्री, बी की वैल्यू आपको मिल रही है माइनस फाइव यहां से, सी की वैल्यू मतलब एक्स का कोफिशिएंट है माइनस इलेवन और डी की वैल्यू है माइनस थ्री। यही होता है ना एबीसीडी, हमने स्टार्टिंग में देखा है कि एबीसीडी क्या होता है, ए है एक्स क्यूब का कोफिशिएंट, बी है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, सी है एक्स का कोफिशिएंट और डी कांस्टेंट टर्म। तो इसके अकॉर्डिंग अब अगर बनाए अपन तो alpha plus beta plus gamma का क्या फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला है माइनस का बी अपॉन ए, ठीक है। ऐसे ही alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का क्या फॉर्मूला है, सी अपॉन ए। सिंपल तीनों के फॉर्मूले लिख दो। Alpha into beta into gamma का क्या फॉर्मूला है, माइनस डी अपॉन ए। ये फॉर्मूलेज हैं, वैल्यूज रखो इनकी। माइनस बी अपॉन ए मतलब माइनस का माइनस फाइव अपॉन में थ्री, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो फाइव अपॉन थ्री आ जाएगा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, सी अपॉन ए की अगर बात करें तो सी की वैल्यू है माइनस का इलेवन और ए की वैल्यू यहां पर दे रखी है थ्री, तो माइनस इलेवन बाई थ्री, इसको तो और कुछ कैलकुलेट कर नहीं सकते, तो ये माइनस इलेवन अपॉन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें माइनस का डी अपॉन ए, तो डी की वैल्यू कितनी दिख रही है यहां पर, माइनस थ्री, तो माइनस थ्री और ए की वैल्यू कितनी है प्लस थ्री, ये प्लस थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस का वन इसका रिजल्ट बनेगा। अब आप देख लो, पुराने से मैच कर लो, हमारा प्लस का रिजल्ट फाइव अपॉन थ्री आया है, पहले भी फाइव अपॉन थ्री आ रहा था, कोई दिक्कत नहीं है, वेरीफाइड, ठीक है। नेक्स्ट ये माइनस इलेवन अपॉन थ्री आया था, ये भी माइनस इलेवन अपॉन थ्री आया है। नेक्स्ट ये अपना प्लस वन आया था, ये भी अपना प्लस वन ही आया है, तो ये तीनों चीजें वेरीफाई हो गई। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। हालांकि अपनी बुक में एनसीईआरटी वाली जो बुक है उसमें लिखा हुआ है कि this question is not for examination point of view, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो एग्जाम में नहीं आता है, वो एग्जाम में आता है और उससे रिलेटेड और क्वेश्चंस भी आते हैं। तो इसलिए ये क्वेश्चन करना बहुत जरूरी था क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ा क्वेश्चन बन करके आता है, ये ज्यादा मार्क्स का क्वेश्चन बन करके आता है, इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अब फिर भी आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट रहा हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। एनसीईआरटी के तो अपने 2.1, 2.2, 2.3 के सारे क्वेश्चन, सारे एग्जाम्पल्स कवर कर लिए हैं और बाकी फिर अपन नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट हो आप कमेंट करो, लाइक करो और शेयर करो अपने फ्रेंड्स को। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, bye bye.